हेलो एवरीवन, आज के market analysis स्टार्ट करने से पहले एक बार देखिए मिड सीपी NIFTY का चार्ट। आज है 26 फेब और आज देखिए क्या मिड सीपी NIFTY की वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी थी, तो क्या जीरो वाला देखिए कितना हीरो आज ऑप्शन बन गया। तो मैंने आज आपको ये टेलीग्राम पर भी डाल दिया था। देखिए यहाँ पर ये 12:53 पीएम पर कि today mid CP Nifty expiry day, mid CP Nifty can go reverse up. तो ये आपको देखिए पूरे 1 पीएम से पहले डाल दिया था और जब आपको डाला तो देखिए उसके बाद ही 1 पीएम के बाद ये देखिए 1 पीएम की कैंडल, 1 पीएम वाली कैंडल, तो इसके बाद देखिए कैसे इसमें मोमेंटम आ गया। और आप देखोगे तो मैंने आपको साथ के साथ आपके देखिए ये भी डाल दिया था कंफर्ट के लिए कि हमने ये प्रीमियम ग्रुप में ऑलरेडी डाला हुआ है। ये ग्यारह हज़ार सी ई दो और टू और चार के बीच में बाइंग, और ये इसके टारगेट थे 58 तक। तो ये आपको डाल भी देते कि आप देख सकते हो इसको। और उस टाइम भी प्राइस पाँच छः के आसपास ही चल रहा था। तो अगर आपने किसी ने 3 के प्राइस पर लिया, 4 के, 5, 6 कहीं भी लिया हो तो वो देखिए ऑप्शन 98 तक, 90 तक चला गया था। ये वाला आप देखिए, ये ग्यारह हज़ार सी वाला, इलेवन थाउजेंड सी वाला 90 प्लस सी चला गया था। ये आप देखिए काफ़ी देर ये नीचे रहा। तो मैं आपको आ, बता भी देता हूँ कि इसके पीछे लॉजिक क्या था, क्यों वहाँ पर कि मार्केट तो ये डाउन साइड में था, मिड सीपी NIFTY मार्केट भी डाउन साइड में थी, सब कुछ था, तो बाय तो हमने सी साइड क्यों किया, क्यों बाय साइड में एंट्री करी। तो यहाँ पर आप देखिए कि मिड सीपी NIFTY ये देखिए प्राइस यहाँ से चलना स्टार्ट हुआ था, ये दस सात सौ अस्सी के पास से, और कंटिन्यू चलता गया चलता गया। देखिए 2 डेज इसमें काफ़ी अच्छा रैली आई और एक दिन रैली भी आई थी जब हमने निफ्टी को भी कैच किया था हीरो जीरो ट्रेड में, तो उस दिन वाला ये देखिए मोमेंटम। और ये देखिए उसके बाद ये फ्राइडे को, फ्राइडे को और सॉरी ये थर्सडे को और ये फ्राइडे को। तो आज मॉर्निंग में क्या हुआ कि ये फ्लैट सा ओपन हुआ। ये यहाँ पर देखिए इसने ये कल वाला जो लो था फ्राइडे वाला सॉरी, तो उसको जैसे ही ब्रेक किया तो प्राइस नीचे फास्ट मोमेंटम हुआ। तो पुट साइड में प्रॉफिट कब बना, अगर किसी ने यहाँ पर एंट्री ली थी बिल्कुल मॉर्निंग में जैसे 11,050 के पास, तो अगर किसी ने वहां पे एंट्री ली पुट साइड में तब उसका प्रॉफिट जरूर बना होगा, क्योंकि वहां पर भी 10 वाला प्रीमियम 200 तक चला गया था। लेकिन जब ये ऑलरेडी इतना बड़ा मोमेंटम आ चुका था, डाउन साइड में फास्ट फॉल वन साइड आ गया था, तो उसके बाद फिर वहां पे सेल साइड में एंट्री नहीं बनती थी, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा बाइंग जोन भी था जहां से पहले भी प्राइस मूव किया था। तो इसलिए फिर हम वेट कर रहे थे कि अब यहाँ तो चलो एंट्री नहीं हुई है, तो हम फिर रिवर्सल की अब ट्रेड करेंगे कि रिवर्सल में जैसे ही लगेगा साइन तब ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसने फिर से ये लो ब्रेक किया था। अगर आप देखते हो और यहाँ पर काफ़ी जिन्होंने पुट बाइंग की होगी या जिन्होंने सेल किया होगा तो वो इसमें यहाँ पर ट्रैप हुए होंगे। उसके बाद जैसे ये बड़ी कैंडल का लो बना, उसके बाद प्राइस धीरे धीरे थोड़ा सा यहाँ कंसोलिडेट होता गया और इस लो के कैंडल के ऊपर ये जो बड़ी सी कैंडल बनी थी इसके ऊपर जैसे सस्टेन हुआ, प्राइस कितना बड़ा मूव, ये एक यहाँ पर इसका रेजिस्टेंस था इंट्राडे का दस नौ सौ बीस के पास, और यहीं पे थोड़ी देर स्ट्रगल किया और प्राइस फिर वापस कैसे जूम कर गया, बड़ा फास्ट इसने मोमेंटम दे दिया। तो अगर आ, मैं आपको बता भी देता हूँ, देखिए हीरो जीरो ट्रेड में पैसा कब बनता है। हीरो जीरो ट्रेड में पैसा तब बनता है जब आप रिवर्सल की ट्रेड लेते हो। अगर आपने रिवर्सल ट्रेड लेना सीख लिया, रिवर्सल को कैच करना सीख लिया, तभी आपका बड़ा पैसा बनेगा। नहीं तो क्या होता है कि जैसे मोस्टली ट्रेडर क्या करते हैं कि प्राइस नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो उनको लगता है कि बस आज तो मार्केट डाउन साइड में है, आज रेड मार्केट है, तो चलो आज तो पुट बाई करते हैं। वो यहाँ से फिर दूर का ओटीएम बाई कर लेते हैं, तो वहीं पे उनका फिर लॉस हो जाता है। तो ये रिवर्सल का ट्रेड लेते नहीं है और बार बार बस उसी में वन साइडेड ही बार बार एवरेज करते रहते हैं। तो इस तरह की ट्रेड मत करो। और ख़ास तौर पर जब आपको लगे कि एक दो ट्रेड में मान लीजिए आपका इनकेस लॉस हो रहा है, तो फिर बार बार ओवर ट्रेडिंग मत करो, ओवर ट्रेडिंग अवॉइड करो और ट्रेडिंग वहाँ करो। मान लीजिए आपका प्रॉफिट बन गया है, फॉर एग्जांपल अगर दस हज़ार आपने एक प्रॉफिट में बुक कर लिया है, तो थोड़ा सा रिवर्सल की वेट करनी होती है, जब दोबारा एंट्री करनी होती है, थोड़ा सा जैसे मान लीजिए ट्रेंड चेंज हो गया तो थोड़ा सा करेक्शन दिखा, फिर वहाँ पे ऑप्शन के प्रीमियम भी डाउन हो जाते हैं, उस टाइम फिर आपको क्या करना चाहिए, एंट्री लेनी चाहिए। लेकिन दोबारा जब रिस्क लेना है, मान लीजिए आपने टेन के प्रॉफिट बुक कर लिया, दोबारा रिस्क लो वन के और टू के का, बस ज़्यादा नहीं, ताकि आप एंड ऑफ डे घर पे पैसा लेके जाओ। तो मान लीजिए अगर आपने दस के पहले आपने प्रॉफिट बुक कर लिया, दोबारा टू के का रिस्क लो, चलो अगर लॉस भी होता है तो दो हज़ार का लॉस होगा दोबारा, और आठ हज़ार तो फिर भी आपके नेट एंड आपके प्रॉफिट आ जाएगा। तो इस तरह से ट्रेड प्लान करो, ऐसे नहीं कि अगर लॉस हो रहा है लॉस में ही आप बार बार ट्रेड कर रहे हो। मार्केट ऑलवेज चलती रहती है। अगर आज सेम डे लॉस रिकवर करने की कभी कोशिश ना करो, नेक्स्ट डे ट्राई कर लो कि नेक्स्ट डे हो जाएगा। मार्केट कल भी खुली है, परसों भी खुली है, ऑलवेज ओपन है। तो आई होप आपको मेरी बात समझ आ गई होगी। तो अब हम बात करते हैं आज निफ्टी का एनालिसिस, BANK NIFTY का एनालिसिस, और कल भी FINNIFTY की वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी है, तो FINNIFTY का चार्ट भी इंपॉर्टेंट रहेगा, उसमें भी देखते हैं कहाँ से क्या रिवर्सल आ सकता है। तो निफ्टी का अगर आप चार्ट की बात करें तो निफ्टी का ये देखिए, यहाँ पर ये कैंडल बनी थी जो बड़ी फ्राइडे सॉरी थर्सडे वाले दिन, एक्सपायरी वाले दिन, उस दिन हमने कैच भी किया था इसको, उस दिन भी जीरो वाला हीरो काफ़ी अच्छा बन गया था। तो ये जो मेरा देखिए टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ, सो दैट कि आपको लर्निंग भी मिले और अर्निंग भी हो। तो ये जो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके ही ज्वाइन करें। तो जब ये देखिए एक बड़ा सा मूव आता है तो उसके बाद प्राइस थोड़ा धीरे धीरे करेक्शन करता है, तो नियरेस्ट इसका सपोर्ट का लेवल वही है इक्कीस आठ सौ अस्सी का। अब इसको इंट्राडे चार्ट पे देख लेते हैं।
तो इंट्राडे चार्ट पे देखिए अगर प्राइस देखिए वन साइडेड ही ऊपर गया था, उसके बाद धीरे धीरे करेक्शन कर रहा है। अगर ये आज का लो ब्रेक करता है तब आप थोड़ा सा सेल ऑन राइज करके चलते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस बिल्कुल स्मॉल होना चाहिए। और अगर इनकेस MARKET यहाँ से ऊपर निकलता है इक्कीस सात सौ, इक्कीस एक सौ अस्सी के ऊपर या आज के हाई के ऊपर भी दो सौ के ऊपर सस्टेन हो जाता है, तो फिर आगे आप और भी फर्दर ट्रांसफर अपना मोमेंटम कर सकते हो। तो अभी ये मेरे को मैसेज आ रहे हैं तो मैं बाद में ही रिप्लाई करूंगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि आ, तो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि अगर NIFTY की बात करें तो बाईस हज़ार सत्तर के नीचे आप सेल राइज कीजिए और बाइंग करनी है तो बाईस एक सौ अस्सी के ऊपर बाइंग करके चलिए, या फिर बाईस हज़ार के लेवल के ऊपर बाइंग करें। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ बेस्ट बाइंग जोन कौन सा रहेगा, ये वाला लेवल है, ये जो लेवल है उस दिन वाला, ये एक तो इक्कीस आठ सौ अस्सी वाला और इक्कीस नौ सौ पचास। अगर आपको कोई रिवर्सल दिखाई देगा NIFTY में, मान लीजिए इनकेस प्राइस नीचे नीचे जा रहा है, तो डाउन साइड में आपके ये वाले ही आपके यहाँ तक टारगेट होने चाहिए। सेल साइड में अगर जाती है MARKET, लेकिन यहाँ पर आपने सेल नहीं करना है, ये इक्कीस नौ सौ के पास और इक्कीस आठ सौ अस्सी इसके आसपास आपको जरूर मिल सकता है, बाइंग साइड में सिग्नल मिल सकता है। अगर कोई कोई बड़ी न्यूज़ ना हो कि अगर कोई बैड न्यूज़ ना हो तो आपको फिर यहाँ से MARKET दोबारा फिर ऊपर जा सकता है। तो ये लेवल नोट करके रख लें, इक्कीस नौ सौ, इक्कीस आठ सौ और इक्कीस नौ सौ पचास के आसपास। इस बिटवीन कोई भी प्राइस एक्शन में आपको सेटअप रिवर्सल दिखाई दे तब आप वहां पर आप बाइंग साइड में जरूर लेके चलें। अब बात करते हैं BANK NIFTY की। तो BANK NIFTY में देखिए ये आज मैंने आपको ट्रेंड का चार्ट भी सेंड किया था। इसके ऊपर देखिए ये इक्कीस सात सौ बीस का इसमें यहाँ पर भी रिवर्सल दिखाई दे रहा था, इक्कीस सात सौ के ऊपर थोड़ा ऊपर गया भी, ये ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट गया, बट क्लोजिंग वहीं पे हो गया। तो इसमें बाइंग का भी यहाँ पर देखिए कल अगर मान लीजिए फ्लैट ओपन होता है और प्राइस ये अगर लो इस लो को ब्रेक नहीं करता है इक्कीस तीन सौ साठ और सॉरी छियालीस तीन सौ साठ और फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड अगर ये लेवल होल्ड कर लेता है तब BANK NIFTY यहाँ से दोबारा रिवर्स जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ से भी देखिए प्राइस ये वन साइड ऊपर गया था प्राइस, बट धीरे धीरे नीचे आया। देखिए प्राइस जब नीचे आया तो बहुत धीरे धीरे नीचे आया। तो आप ये वाला स्टॉप लॉस लेकर कोई बाइंग सेटअप दिखाई देता है तो जरूर यहाँ से बाइंग करनी चाहिए, लेकिन स्मॉल स्टॉप लॉस जरूर रखिए और टारगेट आपके रहने चाहिए इमीडिएटली टारगेट फोर्टी सिक्स एट हंड्रेड और देन फोर्टी सेवन थाउजेंड का, और इसके ऊपर फिर ये वाला प्राइस है फोर्टी सेवन थ्री हंड्रेड। तो ये तीनों ऊपर की साइड में होना चाहिए। कोई अगर सेल साइड में जाना है अपने सेल साइड में तो ये फोर्टी सेवन थ्री हंड्रेड के आसपास कोई सेटअप बना बनता है, डबल टॉप बनता है या कुछ ट्रेंड रिवर्सल दिखाई देता है, सेल साइड में कैंडल दिखाई देती है, तो वहां पर सेल राइज करके चलिए स्टॉप लॉस स्मॉल सा लेकर। और अगर मैं एक बार यहाँ पर ऑप्शन का रह गया तो NIFTY का भी ऑप्शन का डाटा देख लेते हैं। NIFTY का पीसीआर अभी जीरो पॉइंट एट फोर है, चेंज होने आई, यहाँ पर भी वही बाई दो सौ का है अभी रेजिस्टेंस।
BANK NIFTY का देख लेते हैं, BANK NIFTY का ओपन इंटरेस्ट देख लेते हैं। तो ये अभी forty six, सॉरी, फोर्टी सेवन का मेजर यहाँ पे रेजिस्टेंस रहेगा और सपोर्ट है फोर्टी सिक्स, ये फाइव हंड्रेड और फोर्टी सिक्स का हंड्रेड। तो यहाँ पर भी फोर्टी सेवन हंड्रेड के, फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास कुछ सेल सेटअप दिखाई दे तो वहाँ पर सेल करके जरूर चल सकते हो। अब बात कर लेते हैं FINNIFTY की। FINNIFTY का डाटा एक तो यहाँ पे आप देखिए ये ट्रेंड लाइन लगा लीजिए यहाँ पर, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है तब आप बाइंग कीजिए ऑलरेडी, अगर लेकिन बड़ा गैप अप ओपन होता है तब बाय नहीं करना है। और या फिर ये अच्छा लेवल रहेगा बीस पाँच सौ के लेवल के आसपास, ये वाला जो जोन है यहाँ पर अगर FINNIFTY कोई यहाँ पे एक सेटअप दिखाई दे तो यहाँ पर इस बिटवीन बाई चार सौ, चार सौ और पाँच सौ के बीच में यहाँ पर बाइंग का अच्छा रहेगा, ये लेवल है। और अगर मान लीजिए प्राइस नहीं जाता है यहाँ से फ्लैट ओपन होकर प्राइस धीरे धीरे नीचे आता है तो ये ट्रेंड रिवर्सल के भी आप ले सकते हो। बट एक चीज़ का ध्यान रखें, कई बार जरूरी नहीं होता है कि हमेशा हीरो जीरो वाले दिन प्राइस मोमेंटम करे। कई बार प्राइस अगर साइड वेज रहता है तो फिर दोनों सी साइड में पुट और कॉल दोनों साइड में ही आपका जीरो रहेगा। तो इस बात का भी आप हमेशा ध्यान रखें, आ, क्योंकि जैसा आज मोमेंटम मिला रिवर्सल का तो ऐसा कल मिलेगा नहीं मिलेगा उसका कोई कंफर्मेशन नहीं है। वो लाइव MARKET में चार्ट डाटा उस पर ज़्यादा डिपेंड करता है। तो अप साइड में टारगेट रहने चाहिए, अगर अप साइड में जाता है तो बीस सात सौ पचास और देन बीस आपका आठ सौ नब्बे तक ये टारगेट रहने चाहिए। और यहाँ से अगर प्राइस कंटिन्यू नीचे जाता है तो आप सेल और राइज करके चल सकते हो, स्टॉप लॉस अपना जरूर आप रख सकते हो। और नीचे के अगर टारगेट यहाँ पर बीस तीन सौ के भी हैं, अगर ये वाले लेवल आ जाते हैं नीचे के। और इसके बाद की बात करें तो फिर है उन्नीस आठ सौ सत्तर, यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये देखिए डेली का चार्ट, मैं आपको डेली का चार्ट दिखाता हूँ इसका, क्योंकि यहाँ पर हमने ये आइडेंटिफाई किया था जब इसका बॉटम बन सकता है कि, तो ये है बीस हज़ार और उन्नीस हज़ार, हाँ, उन्नीस आठ सौ सत्तर के पास। यहाँ पर कभी भी FINNIFTY आता है तो यहाँ पर ज़रूर आपको एक बाइंग का चांस ज़रूर मिलेगा। तो मैंने इंट्राडे पर्पज से भी आपको चार्ट सेंड कर दिया है आपको, बाकी मैं आपको टेलीग्राम पर चार्ट सेंड कर दूंगा कल FINNIFTY का, जो भी उस प्राइस एक्शन दिखेगा फर्स्ट हाफ के बाद तो वहाँ पर फिर मैं आपको ज़रूर सेंड कर दूंगा। और साथ में ये भी रहेगा कि देखिए अगर आपके पास रिस्क मैनेजमेंट भी जरूर कीजिए। रिस्क मैनेजमेंट अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपके पास ट्वेंटी के है तो ऐसा नहीं कि सारा ट्वेंटी के एक ही कैपिटल में लगा दिया, आ, एक ही हीरो जीरो ट्रेड में लगा दिया। तो अगर आपने रिस्क लेना है तो इसमें से आप हज़ार, वन थाउजेंड और टू थाउजेंड का ही आप रिस्क लोगे, इससे ज़्यादा हीरो जीरो ट्रेड में रिस्क मत लीजिए, क्योंकि आप तो देखिए डेली ही।
एवरी डे कोई ना कोई इंडेक्स की वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी है, तो आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो एक्सपायरी वन वीक बाद आएगी, तो पहले ऐसे होता था। तो इसलिए अपना रिस्क कम लीजिए, मतलब अपना एक दो परसेंट का ही रिस्क लीजिए, ज़्यादा रिस्क मत लीजिए। अगर प्रॉफिट बन गया तो बड़ा बन जाएगा आपका, वही आपका आपका टू थाउजेंड वाला हो सकता है आपका दस हज़ार बन जाए, पाँच हज़ार बन जाए, लेकिन लॉस होगा तो कम लॉस होगा, तो आपको पैनिक नहीं होगा, आपके पास नेक्स्ट डे के लिए ट्रेड करने के लिए पैसा रहेगा। तो आई होप कि आपको आज का सारा एनालिसिस समझ आ चुका होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।